हेलो, हाय, नमस्कार। मैं हूं शिल्पा और आपके चहीते direct dial in show Eternal Health में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। Welcome one and welcome all. माँ का आशीर्वाद इमोशन है, पिता की डांट इमोशन है, बहन की राखी इमोशन है, पत्नी का प्यार इमोशन है, बच्चे की किलकारी इमोशन है। यानी इमोशन का हमारी ज़िंदगी से बहुत ही गहरा कनेक्शन है। लेकिन जब ये इमोशंस अनस्टेबल हो जाते हैं, हमारी पूरी ज़िंदगी उथल-पुथल हो जाती है। तो आखिर इमोशंस और लॉन्जेविटी में क्या कनेक्शन है? क्या इमोशनली पॉजिटिव रहने से हमारी Life स्पैन लंबी हो सकती है? इसी प्रेशियस नॉलेज को हमारे साथ शेयर करने के लिए आज हमारे बीच उपस्थित हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य doctor Pratap Chauhan.
Doctor Pratap Chauhan, आप और Ayurveda एक दूसरे का पर्याय बन चुके हैं। आपका सपना है कि हर घर में Ayurveda हो और इसी सपने को सच बनाने के लिए आप Ayurveda के प्रति पूर्णतः समर्पित होकर 40 से ज्यादा देशों में Ayurveda का प्रचार प्रसार कर चुके हैं और अनवरत इस कार्य में जुटे हुए हैं। आप लोगों की स्वास्थ्य समस्याएं, पर्सनल, ऑनलाइन कंसल्टेशन, कई क्लिनिक्स तथा आयुर्वेदिक वर्कशॉप्स के जरिए दूर कर रहे हैं। आपने भारत के कई शहरों के अलावा जीवा Ayurveda सेंटर की स्थापना विदेशों में भी की है। आपने कई आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को ट्रेन किया है। जीवा Ayurveda सेंटर के साथ साथ आपने जीवा आयुर्वेदिक फार्मेसी की भी स्थापना की है, जिसमें आयुर्वेदिक दवाओं का निर्माण प्राचीन और आधुनिक आयुर्वेदिक विधियों को ध्यान में रखकर किया जाता है। आपने कई पुस्तकों का लेखन भी किया है, जिसमें बेस्ट सेलर्स, Eternal Health और Eternal ब्यूटी शामिल हैं। Ayurveda के क्षेत्र में आपके योगदान को देखते हुए आपको कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से नवाजा गया है। वर्तमान में आप जीवानंद कार्यक्रम के माध्यम से विश्व के लोगों को Ayurveda के साथ संतुलित और स्वस्थ जिंदगी जीने में मदद कर रहे हैं।
So let's welcome doctor Pratap Chauhan. नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी।
हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much.
और आज का टॉपिक बहुत अच्छा है, इमोशन से जुड़ा हुआ है।
जी।
लेकिन इस इमोशनल टॉपिक को शुरू करने से पहले दर्शकों को पहले बता देते हैं हमारा टेलीफोन नंबर।
जी।
सो फ्रेंड्स, आप हमें कॉल कर सकते हैं on zero one two nine four zero double eight one five two अगर आप चाहते हैं आपकी किसी भी समस्या के लिए आयुर्वेदिक उपचार। डॉक्टर साहब, इमोशंस, सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगी कि इमोशंस, इनका जो डेफिनेशन है वो Ayurveda में किस प्रकार से दिया गया है और इनका हमारी सेहत के साथ में क्या संबंध है?
देखिए, इमोशन जो है हमारे मन का एक भाव है, मानसिक भाव इसको बोलते हैं।
जी।
और ये मानसिक भाव आपके मन में उत्पन्न होता है किसी बाहरी वस्तु के एक तरह से उसके रिएक्शन के प्रति जो।
हम्म हम्म।
जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जंगल में जा रहे हैं, घने जंगल में, और अचानक शेर आ जाता है या भालू आ जाता है, तो उस चीज़ को, बाहरी वस्तु को देखकर आपके मन में क्या भाव उत्पन्न होता है? भय, फियर, एकदम से डर होगा।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो ये हो गया आपका इमोशन उसके प्रति। इसको एक्चुअली में थोड़ा समझना ज़रूरी है क्योंकि इमोशन इमोशन को कई जगह यूज़ करते हैं, इमोशन शब्द को, लेकिन जो आज हम बात कर रहे हैं और Health से रिलेटेड जो बात कर रहे हैं, तो इसको थोड़ा गहराई से समझना पड़ेगा कि बाहरी वस्तु के प्रति जो हमारी जो भाव पैदा होता है मन के अंदर, उसको कहते हैं इमोशन या मानसिक भाव, जैसा कि मैंने उदाहरण दिया।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। जी। हम्म हम्म।
दूसरा ये भी हो सकता है कि आप दिन भर ऑफिस में आपने काम किया, थके हुए हैं, Mind बड़ा आपका टेंशन में है, आप घर आए, आपका छोटा सा बच्चा जो आपको एकदम से सामने दिखता है, तो आपके मन का भाव एकदम से चेंज हो जाता है। जो टेंशन थी, जो स्ट्रेस थी, एकदम आपके मन में प्यार आ जाता है बच्चे के प्रति। तो ये दूसरा इमोशन हो गया, ये प्यार का इमोशन हो गया।
हम्म हम्म।
तो ये इमोशंस जो हैं, इनका स्वास्थ्य के साथ बहुत गहरा संबंध है। जिस प्रकार का इमोशन होगा उसी प्रकार का जो है शरीर में वो चेंज लाते हैं। जैसे नेगेटिव इमोशन होगा, जैसे कि भय हुआ, डर लगा, डर से क्या हुआ, हृदय की गति तेज होगी, हार्ट बीट आपकी तेज हो जाएगी, पसीना आ जाएगा आपको, शरीर कांपने लगेगा।
हम्म हम्म। जी जी।
तो शरीर के साथ सीधा कनेक्शन है इसका।
हम्म हम्म।
उधर जब बच्चे को देखा, प्यार आया, तो जितनी टेंशन थी सब खत्म हो गई एकदम से, एकदम से आपका Mind रिलैक्स हो गया, आपकी हार्ट बीट जो तेज़ चल रही थी वो शांत हो गई।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए जो है हमारे शरीर के एक एक जो सिस्टम्स जो काम कर रहे हैं, उनका हमारे मानसिक भाव या इमोशन से डायरेक्ट लिंक है और हमारे स्वास्थ्य से भी डायरेक्ट कनेक्शन
जी जी। हमारा भी डायरेक्ट लिंक हो चुका है पहले कॉलर से, तो देखते हैं उनकी क्या समस्या है।
है। जी बिल्कुल।
हेलो, नमस्कार जी, welcome to eternal health. आपका शुभ नाम?
हम डांगियावास से बोल रहे हैं जी।
हाँ जी बोलिए।
वो दवाई दी ना
नहीं, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम बताइए, क्या क्या क्वेश्चन है, क्या समस्या आपकी?
खांसी की।
खांसी?
हाँ।
खांसी सूखी होती है बलगम वाली है?
नहीं सूखी।
अच्छा, उसमें सांस भी फूलता है क्या आपको?
नहीं जी सिर्फ़ सोते और समय वो उठते और खांसी आती है। उसके बाद।
अच्छा देखिए, आपको एक नुस्खा बताते हैं, इसका प्रयोग करिए, आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। दो चीज़ आपको करनी है, ज़रा ध्यान से सुनिए। एक तो रात को सोने से पहले जो है एक चम्मच देसी घी ले लीजिए, अगर गाय का घी मिल जाए तो बहुत अच्छा है।
हाँ जी।
और उस गाय के घी को गर्म करके एक छोटे बर्तन में, जैसे वो गर्म हो जाए, ऊपर से एक कप दूध डाल दीजिए और उसको ढक करके थोड़ा उबलने दीजिए।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जैसे तड़का लगाते हैं उस तरह से आपने दूध में तड़का लगा दिया घी का ही।
हाँ जी।
तो ये जो घी वाला दूध है ये आपको रात को पीना है गरम गरम, और इसको पीते ही आप सो जाइए।
हाँ जी।
तो आपके जो फेफड़ों के अंदर, गले के अंदर जो खुश्की आ गई है जिसकी वजह से सूखी खांसी आ रही है, उसमें तरावट आ जाएगी, बलगम भी पतला होकर बाहर निकल जाएगा।
हाँ जी।
दूसरा जो है, एक और काम करना है आपको, अपने साथ में रखिए आप ताज़ी अदरक, थोड़ा सा छील करके छोटे छोटे टुकड़े बनाओ और उसमें ऊपर से नमक, काला नमक लगा करके रखिए आप।
हाँ जी। हाँ जी।
जब भी खांसी उठती है, ये वाला टुकड़ा जो है नमक वाला अदरक का टुकड़ा आप गले में जो है मुँह में रखिए और उसको धीरे धीरे चूसते रहिए, जिससे उसका रस गले में जाता रहे, उससे भी आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
हाँ जी।
लेकिन जो है खुश्क चीज़ें ना खाएं, भोजन में सूखी चीज़ें, पापड़ या बहुत जो है रूखा सूखा भोजन ना करें। जो भी खाएं वो गरम गरम हो और थोड़ा सा स्निग्ध हो, थोड़ा सा उसमें स्नेह का अंश अवश्य होना चाहिए। इससे आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, कोई घबराने की बात नहीं। ठीक है
ठीक है सर।
ठीक है जी, हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.
बस।
तो डॉक्टर साहब, आपने इन्हें बहुत अच्छे और बहुत सिंपल नुस्खे बताए एंड I am sure कि जो बाकी दर्शक भी हमारा ये प्रोग्राम देख रहे होंगे और उनको सिमिलर प्रॉब्लम होगी, उनकी भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी।
ji. जी। जी।
तो अपने टॉपिक पर लौट कर आते हैं और आज हम चर्चा कर रहे हैं इमोशंस और लॉन्जेविटी के विषय पर।
जी।
तो आप बता रहे थे कि कुछ इमोशंस जो होते हैं वो पॉजिटिव होते हैं, कुछ होते हैं वो नेगेटिव होते हैं, जैसे कि फियर है, तो ये नेगेटिव इमोशंस और क्या-क्या हैं?
देखिए, नेगेटिव इमोशंस बहुत अच्छा प्रश्न है आपका और मैं दर्शकों को ज़रा थोड़ा सा ध्यान से सुनिए। बहुत सारे रोग होते हैं ऐसे जो हमारे इमोशनल, जो हमारे जो अंदर जो भाव उत्पन्न हो रहे हैं उनसे कनेक्टेड होते हैं।
जी।
नेगेटिव इमोशंस बहुत जो है कॉमन है, जैसे कि ईर्ष्या करना किसी से, किसी से द्वेष करना और शर्मिंदा फील करना।
हम्म हम्म।
आपने कोई मान लो कुछ काम कर दिया ऐसा जो कि गलत काम कर दिया, तो आप शर्म फील करते हैं या गिल्ट फील करते हैं, अंदर गिल्ट जो फील करते हैं, ये अंदर ही अंदर क्या है कि इसका हम अंदर अंदर चिंतन करते रहते हैं।
हम्म हम्म।
कुछ ऐसी चीज़ें हम हमारे साथ हो जाती हैं कि हम उसको कभी शेयर भी नहीं कर पाते किसी से, किसी से कह नहीं पाते। तो ये जब हम अंदर अंदर उसको चिंतन करते रहते हैं तो वो एक तरह से समझ लीजिए कि वो भाव जो है वो आपके मन का भाव वो परमानेंट हो जाता है।
हम्म हम्म।
और जब भी आपको जो है कहीं खाली होते हैं तो उसी के बारे में चिंता करने लगते हैं। और जैसा मैंने अभी बताया कि जैसा भाव होता है शरीर में वैसा ही जो है एक रिएक्शन पैदा होता है।
जी। हम्म हम्म।
शरीर के जितने हमारे सिस्टम्स हैं, जो हमारे जो केमिकल सीक्रेशंस हैं, जो हमारे हार्मोन सीक्रेशंस हैं, वो इस मानसिक भाव के साथ, इमोशंस के साथ बहुत क्लोज कनेक्शन है।
हम्म हम्म।
विशेष तौर पर हमारा जो इम्यून सिस्टम है उसके साथ इसका सीधा संपर्क है। तो जितना हम उसको नेगेटिविटी को या नेगेटिव भाव को अंदर रखेंगे और उसको बार-बार जो है सोचते रहेंगे तो हमारे इम्यून सिस्टम जो है कमज़ोर होगा।
हम्म हम्म।
जैसे कि बड़ा कॉमन है, मॉडर्न साइंस और रिसर्च ने भी अभी ये प्रूव किया है कि जो है नेगेटिव इमोशंस से जो है आपके कमर में दर्द हो जाता है, अर्थराइटिस हो जाता है, पेट की बीमारियां होती हैं, डायरिया हो जाता है, कब्ज़ हो जाती है, इनडाइजेशन हो जाता है।
ओह! हम्म हम्म।
यहाँ तक कि ऐसा भी अभी कुछ साइंटिस्ट लोग ये रिसर्च कर रहे हैं कि जो कैंसर होता है, जो कैंसरस सेल्स हैं जो कि बिल्कुल एक अलग तरीके से बिहेव करती हैं, नॉर्मल उनका बिहेवियर नहीं होता है, वो भी जो है कई बार हमारे नेगेटिव इमोशंस के साथ उसका कनेक्शन होता है।
हम्म हम्म। जी।
तो बहुत ध्यान से आपको ये टॉपिक सुनना है और इसका जो है हमें समझना है कि नेगेटिव इमोशंस के लिए कोई स्थान हमारे अंदर नहीं है।
नहीं तो बहुत भयंकर भयंकर बीमारियां आ जाती हैं और फिर उनको जो है ठीक करने के लिए हम दवाई लेते हैं, लेकिन दवाई तो वो शारीरिक लेवल पर हो सकता है उसको कंट्रोल करें, लेकिन अंदर की जो जड़ है वो अभी मौजूद है, तो वो दोबारा से फिर सिस्टम को ख़राब करती
हम्म हम्म। जी जी बिल्कुल। ये टॉपिक तो बहुत गहरा है, फिलहाल हमारे अगले कॉलर लाइन पर हैं, तो देखते हैं उनकी क्या समस्या है।
है। जी। जी बिल्कुल।
हेलो।
हेलो।
हाँ जी नमस्कार, welcome to Eternal Health. आपका शुभ नाम?
नमस्कार शिल्पा जी, नमस्कार। मैं ए के धवन डिस्ट्रिक्ट कुरुक्षेत्र से बोल रहा हूँ।
हाँ जी प्लीज़ बताइए आपकी समस्या क्या है, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं।
मेरा पिछले ढाई साल से पेट का डाइजेशन सिस्टम खराब चल रहा है।
क्या होता है जी पेट में, क्या लक्षण है उसके?
तो डॉक्टर साहब बार बार मेरे को बाहर जाना पड़ता है। दिन में जब भी खाना खाता हूँ तो खाना खाते ही एकदम प्रेशर सा बनता है बाहर टॉयलेट जाने के लिए।
अच्छा अच्छा
तो मैं कम से कम कभी स्टूल ठीक नहीं आती है, कभी वैसे आती है सख्त आती है, कभी पतली आती है, कभी पानी सा आता है मतलब।
अच्छा, भूख कैसी लगती है आपको?
तो हाँ जी,
भूख कैसी लगती है?
भूख लगती है जी, भूख तो लगती ठीक लगती है जी। मैंने अपना ये सारे टेस्ट करवाए हैं, लीवर का।
टेस्ट की बात नहीं, आप पहले मेरी बात का जवाब दीजिए। भूख ठीक लगती है आपको और आपको पेट में गैस होती है क्या?
नहीं जी, गैस नहीं होती। गैस होती है जी, रात को मतलब सोते वक्त ज़्यादा गैस बनती है जी।
अच्छा, और पेट में कोई एसिडिटी या जलन वगैरह होती है?
नहीं, जलन नहीं होती है जी।
तो देखिए, अब ज़रा ध्यान से सुनिए, अब आपको हमारी बात सुनिए, आपको समझाते हैं। ये आपका जो रोग है इसको कहते हैं हम Ayurveda में अजीर्ण बोलते हैं इसको, इनडाइजेशन।
हाँ जी।
मतलब जो आप खाना खाते हो वो पूरा पचता नहीं है भोजन आपका, और वो जो बिना पचा हुआ जो खाना रहता है उससे एक चिकना पदार्थ बनता है आंतों के अंदर, जिसको आम बोलते हैं।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
और ये आम जो है आपकी आंतों में चिपक चुका है ताकि, और वो आपके भोजन को जो दोबारा से शोषण होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, वो नहीं होने दे रहा है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
जैसे ही आप खाना खाते हैं तो आपको तुरंत जो है मल त्याग के लिए एक प्रवृत्ति होती है और जाना भी पड़ता है, क्योंकि अंदर जो है मल भी चिपका हुआ है और चिकनाहट उसमें मौजूद है।
हाँ जी, हाँ जी।
तो इसकी चिकित्सा के लिए आपको दो चीज़ आपको मुख्य रूप से करनी है। सबसे पहले आम का पाचन करना है, और आम पाचन के लिए एक नुस्खा आपको बता रहे हैं, ये लिख लीजिए आप।
हाँ जी।
उसमें आपको पांच चीज़ें लेनी है।
हाँ जी, बोलिए।
सौंठ, जीरा, धनिया 10-10 ग्राम, सौंठ, जीरा, धनिया 10-10 ग्राम और सौंफ और पुदीना 20-20 ग्राम।
हाँ जी।
इनको जो है पीस करके आप चूर्ण बनाएं।
ठीक है जी।
ये बहुत पॉपुलर नुस्खा है, हमारा आम पाचक नुस्खा दुनिया भर में प्रसिद्ध हो चुका है। बहुत सारे लोग इसको प्रयोग करके अपने आम को पचा के ठीक हो चुके हैं। दूसरा जो है, इसके साथ साथ अपनी जो जठराग्नि है उसको तेज़ करने के लिए, उसको मजबूत करने के लिए भी आपको एक चूर्ण लेना है, उसको कहते हैं लवण भास्कर चूर्ण।
ठीक है जी। हाँ जी। लवण भास्कर जी।
हाँ जी, लवण भास्कर चूर्ण आपको जो है भोजन के पश्चात एक एक चम्मच ज़रूर लेना है जब भी आप खाना खाएं।
हाँ जी। हाँ।
और तीसरी चीज़ जो है, बेल का मुरब्बा आप ले लीजिए। सुबह खाली पेट आपको एक पीस बेल का मुरब्बा खाना है। आप एक, एक महीना ये निरंतर सेवन करके उसके बाद फिर हमें हालचाल बता दीजिए, फिर उसके बाद हम आगे जो आपकी जो है और भी चिकित्सा करेंगे, आपके रोग को बिल्कुल परमानेंटली ठीक करेंगे।
बेल का मुरब्बा। हाँ जी।
आपको डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छे दो नुस्खे बताए हैं, फिलहाल उन्हें फॉलो कीजिए और इसी नंबर पे आप थोड़ी देर बाद संपर्क कर सकते हैं और डिटेल जानकारी हम आपको अवश्य देंगे, आपकी सहायता अवश्य करेंगे। फिलहाल हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए धन्यवाद। Good bye.
ठीक है जी, गुड बाय।
डॉक्टर साहब, चर्चा तो बहुत दिलचस्प है, लेकिन फिलहाल वक्त है एक ब्रेक का।
जी।
तो फ्रेंड्स, आप लोग भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं on zero one two nine four zero double eight one five two. See you after a short break. Welcome back to Eternal Health. मैं हूं शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर Pratap Chauhan, जो कि दे रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक उपचार। तो कॉल कीजिए on zero one two nine four zero double eight one five two. Doctor साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और नेगेटिव इमोशंस क्या होते हैं और किस प्रकार से वो बीमारियों को उत्पन्न करते हैं, ये बात तो आपने समझा ली, लेकिन अब आपसे पूछना चाहूँगी कि पॉजिटिव इमोशंस क्या हैं?
जी। जी। पॉजिटिव इमोशन भी देखिए, जैसा हमारा जो मन के अंदर जो सकारात्मक भाव जो उत्पन्न होता है किसी बाहरी वस्तु के प्रति, अगेन वही सेम चीज़ है कि किसी चीज़ को देखकर आपको जॉय पैदा हो, या कभी कभार आप अंदर अंदर कुछ चिंतन कर रहे हैं, आपको खुशी हो रही है, जॉय जिसको बोलते हैं, या प्यार जैसे कहते हैं छोटे बच्चे के प्रति, जैसे मैंने उदाहरण दिया कि आपको जो प्यार आता है, या माता को जो बच्चे के प्रति प्यार आता है, या कई बारी जो है आपके अंदर एक विशेष उत्साह पैदा होता है कि मैं ये काम करूँगा, मैं ये कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
ये सब जो है किसी किसी कहीं से मोटिवेशन मिला आपको, कहीं किसी ने आपको जो है प्रेरित किया तो आप सोचते हो कि मैं ये करूँगा।
हम्म, हम्म।
या हम जैसे यहाँ पर अपने शो के माध्यम से कितने मरीजों को ये बातें बताते हैं कि आप ठीक हो जाएंगे, Ayurveda आपकी रक्षा करेगा, Ayurveda आपकी सहायता करेगा, तो एक उम्मीद जो है उनमें होप पैदा होती है, और वो जो उम्मीद है वो मन के अंदर जो है वो उनका भाव बन जाता है कि मैं ठीक हो जाऊंगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
या किसी कई बार ऐसे हमारे पास जो है लोग फ़ोन करते हैं कि जी वो आपके शो पर वो एक पेशेंट था, उसने मुझे बताया कि आपके यहाँ से दवाई ली थी और मैं ठीक हो गया, तो उसको सुन करके जो है मुझे भी एक उम्मीद जागी है। या आपकी बातें सुन करके जो हम बातें करते हैं, हमारी बातें सुन के भी बहुत लोगों को उम्मीद होती है, तो वो कहते हैं हमें उससे एक उम्मीद हुई है कि शायद आप लोग हमारी सहायता कर सकें।
हम्म, हम्म।
तो ये जो आपके जो पॉजिटिव जो भाव पैदा होते हैं, इनको कहते हैं पॉजिटिव इमोशन।
जी।
और ये बहुत ज़रूरी हैं, ये बहुत ज़रूरी हैं, इनको पैदा करना चाहिए हमें, इनको कहीं ना कहीं हमें ढूंढना चाहिए कि कहाँ हमें पॉजिटिव इमोशन हमारे मन में पैदा हो, क्योंकि इनका डायरेक्ट लिंक भी हमारे उसी सिस्टम से है।
हम्म, हम्म।
जो नेग-, जैसे नेगेटिव इमोशंस हमारे Body के केमिकल्स को डिस्ट्रॉय करते हैं, चेंज करते हैं, या हार्मोन्स को वो कम करते हैं, या इम्यूनिटी को जो है डाउन करते हैं।
हम्म हम्म।
पॉजिटिव भाव जब आएगा तो इम्यून सिस्टम हमारा मजबूत हो जाएगा।
जी।
हमारा शरीर उसी प्रकार से जैसे मन जो है खुश है तो शरीर भी खुश रहेगा।
हम्म हम्म।
हमारे यहाँ कहते हैं ना, प्रसन्न आत्मेंद्रिय मन स्वस्थ इत्यभिधीयते।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो प्रसन्न मन होगा तो उससे क्या होगा, शरीर स्वस्थ रहेगा।
हम्म हम्म।
ऐसी परिभाषा Ayurveda में लिखी हुई है।
जी जी, बहुत बढ़िया बात है ये। और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर लाइन पर हैं।
जी
हेलो, नमस्कार जी, welcome to Eternal Health.
हेलो,
आपका शुभ नाम,
मेरा नाम सत्यवीर सिंह है जी,
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
रेवाड़ी हरियाणा से बात कर रहा हूँ जी।
प्लीज़ बताइए क्या समस्या है आपकी, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं।
हाँ जी डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर मेरी मदर की दवा आपके यहाँ से एक पिछले करीब महीने भर से चल रही है।
जी।
उनको उनको जॉइंट Pain रहता है और वैसे तो जॉइंट छोटे वाले जॉइंट जो है हाथ और पैर के उनमें ज़्यादा होता है, लेकिन वैसे रात को जैसे सोती है और कहीं हवा लग गई, कपड़ा उगड़ जाता है और हवा लग जाती है तो वहाँ ही Pain हो जाता है।
जी। हम्म। अच्छा।
और करीब ये उन्नीस सौ पिचासी छियासी के आसपास से शुरुआत थी जी।
अच्छा।
तो हम अपनी तरफ से तो बहुत कुछ अब दवाइयाँ एलोपैथी होम्योपैथी और ये सब आयुर्वेदिक सब दिला चुके, बट आपका प्रोग्राम एक हम देखते हैं।
जी। चलो देखो, देखिए जो आप लक्षण बता रहे हैं इसके हिसाब से जो संकेत मिल रहा है हमें वो यही है कि भाई वात का रोग है ये, क्योंकि जैसे कपड़ा हटाया, थोड़ा सा भी जो है स्पर्श हुआ ठंड का, शीत शीतल स्पर्श होगा किसी भी चीज़ का, तो वायु प्रकोपित हो जाती है एकदम से।
हाँ जी सर। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो वात के शमन में टाइम लगेगा। रोग आप पुराना बता रहे हैं, उन्नीस सौ पचासी का रोग है, तो इसमें चार छः महीने तो ज़रूर आप जो है लगेंगे कि कुछ उनको फ़र्क दिखे।
हाँ जी।
दो तीन महीने में फ़र्क दिख जाएगा, लेकिन चार छः महीने में आपको काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा।
कोई दिक्कत नहीं है सर।
लेकिन आपको मैं थोड़ा सा ये समझाना चाहूँगा और माता जी को अवश्य आप बताएं ये बात कि वात वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं खाएंगी कोई भी।
बताइए।
उड़द की दाल, छोले, गोभी, राजमा, चावल बिल्कुल स्ट्रिक्टली परहेज करें।
ठीक है जी, जो स्ट्रिक्टली जिनका स्ट्रिक्टली बिल्कुल परहेज करें ऐसी चीज़ें।
दूसरा जो है, हर रोज़ उनकी जो है मालिश अवश्य होगी, एवरी डे।
अच्छा जी।
अगर आपको तेल हमने भेजा है तो वो तेल लगाएं, नहीं तो तिल का तेल।
नहीं सर डॉक्टर डॉक्टर साहब कह रहे थे भेजने के लिए, बट मदर को एक्चुअली क्या है वो थोड़ा सा स्मेल आती है तो फिर सिर दर्द और उल्टियाँ दो तीन दिन तक परेशान रहती।
कोई बात नहीं, अगर स्मेल आती है तो फिर आप तिल का तेल ले लीजिए, सिंपल, या सरसों का तेल ले लीजिए, उसमें कोई इतनी खास जो है स्मेल नहीं होती है, उसकी गंध अच्छी होती है, और उसकी मालिश करिए।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
नहीं तो हमारे यहाँ पर एक मसाज ऑयल हम अलग से बनाते हैं, उसमें बहुत अच्छी खुशबू भी है। नहीं तो आप तिल के तेल या सरसों, मालिश रोज़ होनी चाहिए उनकी, एवरी डे।
हाँ जी, हाँ जी।
और दूसरी चीज़, हल्का सा गर्म कर लीजिए उसको, तेल को, और साथ में जो है थोड़ा उनको शरीर को एकदम से स्थिर नहीं करना है, ये नहीं कि लेटे रहें या बैठे रहें, चलते फिरते रहना है।
अच्छा, सिंपल तेल से या गरम वरम करके कुछ? ठीक है जी। हाँ जी। हाँ जी।
थोड़ा बहुत जो है शरीर को हिलाना जुलाना या कुछ व्यायाम जो है जितना वो आराम से कर सकें, जिसमें कोई किसी प्रकार का कष्ट ना हो, वो भी साथ में अवश्य करना है।
हाँ जी, हाँ जी।
और एक जो है मेथी का सेवन शुरू कराइए उनको।
मेथी दाना रात को आप भिगो दें एक चम्मच, और सुबह उसको खाली पेट वो एक चम्मच मेथी को चबा के खाएं और पानी भी ऊपर से पी लें, और साथ में जो आपकी आयुर्वेदिक दवाई चल रही है हमारे यहाँ से, वो दवाई चालू रखें।
अच्छा जी, किस समय कैसे? हाँ जी। ठीक है जी।
किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो आप हमारे इस नंबर पे फ़ोन करके और डॉक्टर से पूरी बातचीत करें।
ठीक है जी।
और हमारा डॉक्टर भी देखिए, हमने एक सिस्टम ये बनाया कि पंद्रह दिन के बाद हमारे डॉक्टर भी आपको फ़ोन करके पूछते रहते हैं कि
नहीं, कॉल करते हैं, कॉल करते हैं डॉक्टर जितेंद्र मिश्रा जी फ़ोन करते हैं वापस।
हाँ जी हाँ जी, वो आपको फ़ोन करके पूछते रहेंगे आपका हालचाल, कोई प्रश्न, क्योंकि हमने ये सिस्टम इस तरह से बनाया है कि आपको घर बैठे ही डॉक्टर जो है आपका ऐसा लगे कि आपके घर में ही डॉक्टर है। तो इसलिए
नहीं सर, बहुत अच्छा लगा, इसीलिए मैं मैंने शुरू करा रखी है दवा और मैं संतुष्ट हूँ अभी तक तो।
जी बिल्कुल, इसको चालू रखिए और ज़रूर माता जी को आराम आएगा। हमें पूरा विश्वास है कि Ayurveda से उनकी जो है पूरी जो है स्वास्थ्य जो है लाभ हो जाएगा पूरा।
हाँ जी। ठीक है सर, ठीक है, thank
ठीक है जी, हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
ओके, वेलकम, नमस्कार।
तो डॉक्टर साहब, इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और इनके अंदर हमने देखा कि बहुत अच्छे इमोशंस, जो पॉजिटिव इमोशंस इनकी माँ के लिए हैं, उसकी वजह से ये कितना सारा उनका ख्याल रख रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल।
तो जो पॉजिटिव इमोशंस की हम बात कर रहे हैं, तो नेगेटिव इमोशंस को क्या हम पॉजिटिव बना सकते हैं?
हम्म। देखिए, बना सकते हैं, क्यों नहीं बना सकते। कोई ये अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई चीज़ अंदर हमारे कोई फिज़िकल है, ये केवल मन के अंदर एक जो है आपका एक रिएक्शन कह लीजिए, या कोई चीज़ पर बार बार आप जो है चिंतन करते रहते हैं, किसी चीज़ को सोचते रहते हैं, तो उसको बदलने के कई तरीके होते हैं।
जी। हम्म हम्म।
एक तो सबसे बड़ा तरीका है कि बुद्धि हमें जो दी है, प्रज्ञा, हम जिसको कहते हैं कि प्रज्ञापराध अभी हम करते हैं।
हम्म हम्म।
प्रज्ञापराध क्या होता है? बुद्धि का दुरुपयोग।
मिसयूज ऑफ इंटेलिजेंस।
वो कैसे करते हैं कि एक चीज़ मान लो मेरे से कोई गलती हो गई, हो गई गलती, अब उसी को मैं सोचता रहूँ कि मैंने गलत कर दिया, मैंने गलत कर दिया, मुझे इसका गलत कुछ प्रभाव पड़ेगा ये, तो ये सोचने से ये नेगेटिव हो जाएगा। <clears throat> लेकिन आप ये सोचें तो चलो मेरे से गलती हो गई, आगे से मैं गलती नहीं करूँगा, आगे से मैं ध्यान रखूँगा कि मेरे से कोई गलती ना हो और जो हो गई मैं उसको भी सुधार करूँगा, तो ये पॉजिटिव साइड हो जाती है।
हम्म हम्म।
तो ये बुद्धि का प्रयोग हो गया।
हम्म हम्म।
लेकिन जब आप बुद्धि को प्रयोग नहीं करोगे तो मन के अंदर वो नेगेटिव विचार चलता रहेगा जो कि गलत है। पॉजिटिव करने के लिए कुछ और चीज़ें हैं। सबसे बड़ी चीज़ ऐसा एक माना जाता है, अभी कई कई लोग इमोशंस के ऊपर पूरे वर्ल्ड में बहुत काम कर रहे हैं, आजकल मेडिकल वर्ल्ड में भी बहुत काम चल रहा है। तो ऐसा मानते हैं कि जो हमारा लोअर पार्ट है इसमें नेगेटिव इमोशंस जमा रहते हैं।
ओह।
तो रात को आपको क्या करना है, रात को एक गर्म पानी की बाल्टी लें, उसमें नमक डालें और अपने पैर उसमें डुबो दें, तो उससे नेगेटिव इमोशंस की क्लीनिंग होती है।
हम्म हम्म।
या सुबह अगर घास है तो घास पर आप नंगे पैर चलें तो उससे भी नेगेटिव इमोशंस आपके बाहर निकलते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
या लाफ्टर जो सबसे अच्छी चीज़ है, हंसना चाहिए।
जी। हम्म हम्म।
कभी कभार जो है आपको ऐसा कुछ माहौल बनाना चाहिए, कोई ऐसी चीज़ें आपको अगर TV में भी देखें जिससे आपको हंसी आए, इससे भी जो है आपके नेगेटिव इमोशंस निकलते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि छोटी सी चीज़ को क्या होता है कि जो नेगेटिव इमोशन होता है, छोटी सी चीज़ को इतना बड़ा बना देता है कि मेरे को जो है पेट में दर्द होता है, पेट में दर्द होता है।
हम्म हम्म।
कई लोग कहते हैं जी मुझे यहाँ दर्द होता है, मुझे कैंसर तो नहीं हो गया। एकदम इतनी सी चीज़ को सोचेंगे सीधा कैंसर हो गया है।
तो ये नेगेटिव इमोशन है। लेकिन इसको उल्टा कर दीजिए कि जो कई ऐसे मरीज़ भी आते हैं कि जिनको कैंसर हो गया है बिल्कुल लास्ट स्टेज में, लेकिन उनका जो है बहुत Mind पॉजिटिव, कह रहे हैं जी मैं इससे ठीक होके दिखाऊंगा, मैं इससे बाहर निकल के।
हम्म हम्म।
तो छोटी चीज़ को बड़ा ना बनाएं, बल्कि बड़ी चीज़ को छोटा बना दें।
हम्म हम्म। जी।
जो कोई आपके ऊपर कठिनाई है, जो भी आपके मन के अंदर जो नेगेटिव इमोशन चल रहा है, कोई किसी प्रकार का जो आपकी सिचुएशन है, उससे लड़ने के लिए आपको जो है अपने मन को पॉजिटिव बनाना है।
हम्म हम्म।
सत्व गुण, इसमें अगर एक लाइन में कहें तो सत्व गुण की वृद्धि हमें चाहिए, जिससे कि मन में जो है क्लैरिटी आएगी, मन में प्योरिटी आएगी, मन शांत होगा, बुद्धि काम करना शुरू कर देगी, आत्मा जो ऊपर बैठा हुआ है वो एक तरह से कंट्रोलर बन जाएगा, और आपकी जो है कितनी भी आपकी नेगेटिविटी है वो पॉजिटिविटी में बदल जाएगी।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी जी, चर्चा बहुत दिलचस्प है डॉक्टर साहब।
इस तरह से होगा। इसमें ज़्यादातर जो है आपको इस प्रकार से प्रक्रिया करनी पड़ती है इसकी।
हाँ जी। जी जी, बहुत अच्छी तरह से आपने इस बात को समझाया है, लेकिन फ़िलहाल वक्त है एक ब्रेक का।
जी। जी।
तो दोस्तों, आप लोग हमें कॉल कीजिए on zero one two nine four zero double eight one five two अगर आप चाहते हैं आपकी किसी भी समस्या के लिए आयुर्वेदिक उपचार। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back to Eternal Health. मैं हूं शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध Ayurveda आचार्य डॉक्टर Pratap Chauhan, जो कि दे रहे हैं आपकी समस्याओं के लिए आयुर्वेदिक उपचार। तो हमें कॉल कीजिए on zero one two nine four zero double eight one five two. Doctor साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूँगी कि इमोशनल स्ट्रेस, ये शब्द आजकल बहुत सुनने में आता है, तो ये क्या है?
जी। जी। बिल्कुल। देखिए, इमोशनल स्ट्रेस जैसा कि शब्द से ही पता चल रहा है कि इमोशंस के कारण जो स्ट्रेस हो।
हम्म
फॉर एग्जांपल, आपने घर में सब्जी बनाई, सुबह नाश्ता बनाया और सासू माँ ने आके बोल दिया टेस्ट करके कि ये क्या खाना बनाया, बेकार। तो आपके जो ये बाहरी बाहरी जो वस्तु है इसके प्रति एक रिएक्शन जो आपके मन में आएगा, भाव जो उत्पन्न होगा, हो सकता है आप अपने अंदर फील करने लगें कि मुझे खाना ठीक से बनाना नहीं आता या सासू माँ नाराज़ हो गई हैं, तो वो आपका ये तो हो गया नेगेटिव एक इमोशन हो गया आपका।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन इस इमोशन की वजह से आपको स्ट्रेस हो जाए कि अब जो है पता नहीं मैं क्या करूँ, मेरे को खाना बनाना नहीं आता, मुझे रोज़ रोज़ ही जो टोका जाता है, तो वो बार बार जो आप जो चिंतन करते रहते हैं उससे एक तरह का स्ट्रेस बिल्डअप हो जाता है।
हम्म हम्म
और ये स्ट्रेस बिल्डअप होकर के बहुत सारी Problems क्रिएट करता है हमारे शरीर में, ब्लॉकेज पैदा कर देता है। कई बार आपका Mind ब्लॉक ही हो जाता है, आपको ये लगने लगता है कि मेरे से कोई काम ठीक होगा ही नहीं। ऐसे बहुत सारे केसेस आते हैं हमारे पास।
जी।
वो क्योंकि इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि उसको अगर आप अंदर ही अंदर जो है उसको रखें, बाहर ना निकला निकालें उसको, किसी के साथ शेयर नहीं कर पाएँ।
हम्म हम्म
अगर आप मान लो किसी से शेयर कर लिया आपने, हस्बैंड से शेयर कर लिया तो वो कहेगा कोई बात नहीं, नहीं बना तो कोई बात नहीं, कल अच्छा बन जाएगा।
जी जी।
इतनी ही बात है।
हम्म हम्म।
उससे आपको थोड़ा पॉजिटिविटी आ जाएगी, चलो कल थोड़ा और अच्छा बनेगा और सासू माँ भी खुश हो जाएंगी। लेकिन अक्सर क्या होता है कि शेयर करने वाला कोई नहीं है, अकेले हैं, आप घर में भी हस्बैंड को बताने में भी डर लग जाता है कि कहीं वो भी गुस्सा करें कि तेरे को खाना बनाना नहीं आता। एक उदाहरण दे रहा हूँ मैं, लेकिन इस तरह की बहुत सारी स्थितियाँ जो है अक्सर हमारे जीवन में आती हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
तो ये जो स्ट्रेस है ये फिर जो है इसको कहते हैं emotional stress and this can build up, और ये बिल्डअप होकर के शरीर में बहुत भयंकर रोग पैदा करता है। मैं कह रहा हूँ कि आजकल जो विशेष तौर पर महिलाओं में, मैंने क्योंकि महिला का उदाहरण दिया यहाँ पर, उनमें कई प्रकार के जो ट्यूमर होते हैं, गांठें बन जाती हैं, सिस्ट बन जाता है, उनका हार्मोनल डिसफंक्शन हो जाता है, ये तमाम चीज़ें, क्योंकि हर हर चीज़ को अंदर ही रख लेना है, बाहर नहीं निकालना, तो वो Body में कहीं ना कहीं वो जा कर के वो चीज़ रेप्लिकेट होती है, कहीं ना कहीं Body में जाके ब्लॉकेज करती है, जोड़ों में दर्द कर सकती है, लोअर बैक में जैसा मैंने बताया, लोअर बैक में या कंधों के ऊपर जितना भी स्ट्रेस होता है, इमोशनल स्ट्रेस आपके शोल्डर्स पर जाके जमा हो जाता है, फ्रोजन शोल्डर हो जाते हैं, उसमें आपका गर्दन में दर्द हो जाएगा, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो जाएगा, और आप डॉक्टर के पास भागते रहेंगे, डॉक्टर आपको Pain किलर दे देगा या कुछ जो फिजियोथेरेपी करा देगा, थोड़े दिन ठीक हो जाएगा, फिर वो क्योंकि जड़ आपकी अंदर बैठी हुई है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। फ्रोजन शोल्डर हमें बहुत देखने को मिलता है। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए जो है इसको बहुत गौर से मैं दर्शकों से कहूँगा, बहुत अच्छी तरह से इस सब्जेक्ट को समझिए। अगर नहीं समझ आता है तो हमारे पास आप संपर्क करिए, क्योंकि ये जो है ऐसी ऐसे कारण हैं रोगों के कि जिनको आज जो है डॉक्टर भी नहीं समझ पाते हैं, और Ayurveda में भी जो है बहुत कम डॉक्टर्स ऐसे हैं।
जी। हम्म हम्म।
हमने तो अपने सभी डॉक्टर्स को ट्रेनिंग दी है कि कोई भी जो है पेशेंट आपसे जब बात करे तो गहराई तक पहुंचिए, उसको टाइम लगाइए, आधा घंटा बात करिए कोई बात नहीं, टाइम लगाइए, गहराई तक पहुंचिए, उसकी जड़ तक पहुंचिए कि रोग का जड़ क्या है, तभी जो है हम उसको स्वास्थ्य लाभ दे पहुंचा सकते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। जी जी। इसी के साथ हमारे अगले कॉलर लाइन पर हैं।
जी
हेलो।
हेलो।
हाँ जी नमस्कार, welcome to Eternal Health.
नमस्ते।
आपका शुभ नाम,
मेरा नाम शुभ नाम पारुल है।
कहाँ से बोल रही हैं आप?
मैं डॉक्टर मैं फरीदाबाद से बोल रही
हाँ जी, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं, आपकी समस्या बताइए और ज़रा ऊंची आवाज़ में बोलिए क्योंकि आपकी आवाज़ हमें सुनाई नहीं दे रही।
हूँ। डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
नमस्कार सर, मेरी समस्या ये है कि मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, बालों में बहुत डैंड्रफ बहुत रहती है, खुश्की बहुत रहती है।
देखिए, इसका मैं एक नुस्खा बताता हूँ आपको, वैसे वो आप प्रयोग करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप जो है दही होता है ना घर में दही,
जी। हाँ जी, हाँ जी।
दही ले लीजिए और मेथी का दाना थोड़ा सा रात को भिगो दो, तो दही का जो मेथी दाना जब सुबह वो गीला हो जाएगा उसको पीस लीजिए, एक चम्मच मेथी और एक कटोरी दही, तो ये मेथी दाना उसमें मिला दीजिए आप पीस करके, और इससे अपने बालों को आप धोइए अच्छी तरह से, तो आपका डेंड्रफ बिल्कुल गायब हो जाएगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
साथ में जो है आप फरीदाबाद में ही रहते हैं, हमारे यहाँ से जीवा से जो है नीम का शैम्पू आप ले आइए।
हाँ जी हाँ जी।
नीम वाला शैम्पू हमारा बहुत इफ़ेक्टिव है डेंड्रफ के लिए। और एक तेल आपको मिलेगा वहाँ से, भृंगराज का तेल जीवा का, वो आप रेगुलर ऑयलिंग करेंगे तो आपको आगे डेंड्रफ भी नहीं होगा, बाल भी आपके घने रहेंगे और आपके बाल सुंदर बने रहेंगे।
अच्छा अच्छा। हाँ जी।
बिल्कुल चिंता की बात नहीं है, कोई घबराने वाली बात नहीं। लेकिन अंदर जो है इंटरनल पे थोड़ा ध्यान दीजिए, चाय, कॉफ़ी, मिर्ची, मसाले, अचार, खटाई, पित्त वाली चीज़ें मत खाइए ज़्यादा, थोड़ा सा जो है उस पर ब्रेक लगाइए, क्योंकि पित्त ज़्यादा बढ़ने से ये ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ठीक है
अच्छा thank you doctor साहब thank you बहुत बहुत आपका।
आपका भी धन्यवाद हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए। प्लीज़ इन नुस्खों को अपनाइए, डेफिनेटली आपको लाभ होगा। Good bye.
Okay thank you.
तो डॉक्टर साहब, हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूँगी कि इमोशंस और लॉन्जेविटी में क्या संबंध है?
जी। देखिए, इमोशंस और लॉन्जेविटी का बहुत गहरा संबंध है। दीर्घायु जो हमें चाहिए, और दीर्घायु के लिए हमें मन को जो है स्वस्थ रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। जी।
बल्कि मैं कहूँगा कि मन से ही जो है आगे बात बनती है। कहते हैं ना, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत।
जी।
तो ये मन की बात कर रहे हैं आज, इमोशंस की बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मन अगर आपका हार गया, मन में आपने अगर चाहे बीमारी की कंडीशन है, चाहे आपकी कोई फाइनेंशियल कंडीशन है, चाहे किसी तरह की कंडीशन है, तो वो आपको फिर आपकी आयु भी कम हो जाती है। ऐसा जो है रिसर्च में भी कई रिसर्च आजकल इस तरह की बहुत सारी स्टडीज़ चल रही हैं पूरे World में, जहाँ पर ये देखा गया है कि जो लोग नेगेटिविटी में रहते हैं, नेगेटिव सोच जिनकी होती है, नेगेटिव इमोशंस जिनमें ज़्यादा जो हैवी रहते हैं, हावी जो ज़्यादा भारी रहते हैं, तो उन लोगों की जो आयु कम हो जाती है।
हम्म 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 हम्म।
कम क्यों होती है? अगेन अगर फिजिकल लेवल पर देखें हम तो इम्यूनिटी हमारी जो है वीक हो जाती है, हमारे Body के अनेक प्रकार के जो सिस्टम्स हैं उनमें कमी आ जाती है, बीमारियां आ जाती हैं। और इमोशंस अगर हमारे पॉजिटिव रहेंगे, सकारात्मक भाव अगर हमारे मन में रहेगा, होप रहेगी, उम्मीद रहेगी, उत्साह रहेगा, जॉय रहेगा, हैप्पीनेस रहेगा, लव रहेगा, हमारे जीवन में प्यार रहेगा, तो ये भी जो है हमारे Body के बीमारियों को दूर करते हैं, हीलिंग हो जाती है और लंबे समय तक हम जो है जीवित रहते हैं।
जी। जी जी, इसी के साथ हमारे अगले कॉलर लाइन पर हैं, तो देखते हैं उनकी क्या समस्या है।
जी।
हेलो,
हेलो।
नमस्कार जी, welcome to eternal health. आपका शुभ नाम?
हाँ जी नमस्कार मैम सचिन बात कर रहे हैं हम फरीदाबाद से।
हाँ जी, हाँ जी।
जी।
मैम हम लोग अपनी Health के रिगार्डिंग डॉक्टर जी से बात करनी थी।
जी बताइए क्या समस्या है?
सर हमें समस्या ये है कि जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के तुरंत बाद पाँच या दस मिनट बाद हमें कुछ गैस की शिकायत होती है
जी। अच्छा।
और जिससे फिर मुझे कुछ देर बाद खट्टी डकार आने लगती है।
हम्म।
और जिससे मतलब मेरी आँखों में पानी आ जाता है। तो सर मैं इसी शिकायत से मतलब काफ़ी दिनों से, बहुत दिनों से परेशान हूँ मैं।
देखिए, इसमें मुख्य रूप से जो है आपको एसिड बन रहा है ज़्यादा, पित्त ज़्यादा बन रहा है, वो उसी से खट्टी डकार आती है, उसी से गैस बनती है आपको। तो एक तो अपने भोजन में पित्त वाली चीज़ें ना खाएं आप, मिर्ची का प्रयोग बिल्कुल ना करें, लाल मिर्च भी ना खाएं, हरी मिर्च भी ना खाएं, कोई अचार इत्यादि बिल्कुल ना खाएं।
हाँ जी।
खट्टी चीज़ें में जैसे बहुत ज़्यादा टमाटर का प्रयोग सब्जी में ख़ास तौर पे बहुत टमाटर डाल देते हैं, या नींबू का प्रयोग कर लेते हैं कई बार, या हम जो है खा खट्टा जो है दही अगर खाएं, तो इनका सेवन नहीं करना है आपको। साथ में जो इसको ठीक करने के लिए एक बहुत बढ़िया आपको मैं नुस्खा बताता हूँ जिससे आपकी रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
जी।
आपको तीन चीज़ें उसमें मुख्य रूप से लेनी है। एक मुलेठी का चूर्ण ले लीजिए, दूसरा आंवले का चूर्ण ले लीजिए, और तीसरा जो है सौंफ का चूर्ण लीजिए। सौंफ, मुलेठी, आंवला, तीनों को बराबर मात्रा में मिला करके आप चूर्ण बनाएं। और ये जो चूर्ण है ये भोजन से पहले लेना है आपको। भोजन से करीब 10-15 मिनट पहले लेंगे तो आपको वो जो तुरंत गैस बनती है या एसिड बनता है वो नहीं बनेगा, आपका भोजन भी ठीक से पचेगा और आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी।
भोजन से पहले?
ये नुस्खा जो है आप लगभग एक महीना सेवन करें और उसके पश्चात दोबारा हमें जो है फ़ोन करके बताएं आपके हालचाल क्या है। ठीक है
जी धन्यवाद सर।
ठीक है जी, हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye. Doctor साहब, इसी के साथ हमारे एपिसोड का वक्त समाप्त हो चला है, तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगी अगर हमारे दर्शकों को कोई स्पेशल Tips आप दे सकें।
जी। देखिए, टिप यही है कि जो इमोशंस हैं उनको थोड़ा सा जो आप गौर करके समझिए और देखिए कि कहीं ऐसी चीज़ें तो नहीं आप सोच रहे हैं जो आपके इस रोग का कारण हो सकती हैं। कहीं ऐसी चीज़ें आपने अपने मन में तो नहीं बैठा के रखी हैं जो आपके जो है जोड़ों के दर्द का कारण हो सकती हैं, आपके कमर दर्द का या आपके जो भयंकर रोग आपके शरीर में उनका कारण है। और अगर ऐसा है तो इसके छुटकारा पाने के लिए आप हमारे साथ संपर्क करें, क्योंकि Ayurveda में इसका बहुत अच्छा इलाज है। फिज़िकल लेवल पर भी, दवाई के लेवल पर भी, और आपको समझा करके भी हम हर तरह से आपका इलाज करते हैं ताकि आप बिल्कुल स्वस्थ रहें और आपको किसी प्रकार की समस्या ना हो।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, thank you very much.
Thank you.
So friends, episode समाप्त होने के बाद भी आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नोट कर लीजिए हमारा पता: जीवा Ayurveda, जीवा मार्ग, सेक्टर 21 बी, फरीदाबाद, हरियाणा, पिन 121001, इंडिया। हमारा ईमेल आईडी है info at jiva dot com। हमारी वेबसाइट है www.jiva.com। हमारा फ़ोन नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. दोस्तों, नेगेटिव और पॉजिटिव इमोशंस एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अब ये आप पर निर्भर है कि आप कौन से पहलू को ऊपर देखना चाहते हैं। इसलिए हमेशा अपनी सोच को सकारात्मक बनाइए, बी पॉजिटिव। इसी संदेश के साथ मैं शिल्पा आपसे लेना चाहूंगी विदा। गुड बाय, नमस्कार, टेक Care, हमें आपकी फिक्र है।